हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Indian Overseas Bank से रिलेटेड, ठीक है। तो कल हमने यहाँ पर एक वीडियो बनाई थी, अगर आपने यहाँ पर देखा होगा, हमने यहाँ पर बनाया था कि इन सेक्टर में बनेंगे पैसे, है ना। NIFTY BANK मैंने आपको बताया था, तो मैंने NIFTY BANK और एक पर्टिकुलर सेक्टर का आ, यहाँ पर जिक्र किया था। इस वीडियो को जाके देखिएगा तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा। तो देखिए आज मार्केट जब भागी तो यहाँ पर बैंक में ज़्यादा अट्रैक्शन था, ठीक है, और उसी के बेस पे मैं आज यहाँ पर एक शेयर से रिलेटेड बात कर रहा हूँ जिसका नाम है Indian Overseas Bank, जो कि लगभग चौंसठ रुपए का शेयर है। और अगर हम बात करें तो आठ परसेंट आज लगभग भागता हुआ नजर आया है। तो क्या ये शेयर अच्छा शेयर है? ओके, क्या हम इसमें पोजीशन बना सकते हैं, क्या इसके लेवल्स हो सकते हैं, वो उस सब चीज़ों से रिलेटेड मैं आपसे बात करूंगा, ठीक है ना। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, सबसे पहले तो डिस्क्लेमर है कि बाइंग सेलिंग की कोई भी रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। और IAMSMALLCAPINVESTOR जो आपको यहाँ पर सिखाते भी है, ठीक है ना, यहाँ पर इसे SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इस तरीके के वीडियो मिलते रहे। बाकी वीडियोस को देखिए, वीडियोस को देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। और साथ में अगर बारीकियां सीखनी है, क्यों क्या कैसे के जवाब चाहिए ना, क्योंकि देखिए जब तक जवाब नहीं मिलेंगे कि शेयर क्यों भागता है, शेयर क्यों गिरता है, तब तक फिर आप कैसे जज कर पाओगे। तो वो जवाब आपको मिलेंगे हमारे इस कोर्स में। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ये सारे जवाब आपको मिलते हुए नजर आएंगे। आपको समझ में आएगा शेयर एक लेवल से ही क्यों भागता है, एक लेवल से ही क्यों गिरता है, वो चीजें आपको समझ में आ जाएगी। जब ये समझ में आ जाएगा तो इस कोर्स के बाद केवल एक से डेढ़ साल प्रैक्टिस करने में यहाँ पर टाइम निकालिएगा, जो हम यहाँ पर बताएंगे, उसके बाद यहाँ पर पैसे बनेंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online और सब कुछ दिया जा रहा है। एक बार कोर्स कंप्लीट होते ही साथ अच्छा खासा पैसा आपका बनता हुआ नजर आएगा, बस आपको प्रैक्टिस करनी होगी। बाकी साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करिए, साथ में काम करिए, है ना। आप पोर्टफोलियो साइज आपका और बड़ा है तो और अच्छी बात है, कांटेक्ट करके देखिए। इन नंबरों पे कांटेक्ट करने का कोई पैसा नहीं है, सिंपली आपको बात करनी है। Indian Overseas Bank की हम बात करेंगे तो कंपनी के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, Indian Overseas Bank was founded in nineteen thirty seven by Chidambaram Chettiar. तो इनके बाद इन नाइनटीन फोर्टी, नाइनटीन थर्टी सेवन का ये बैंक है, है ना। और one of the fourteen major banks में से ये पन-, जो नेशनलाइज बैंक है, जो पीएसयू बैंक है, उनमें से एक है। और अगर बात करें, कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है, ठीक है। आ, आप जाओगे इनकी वेबसाइट पे तो आपको समझ में आएगा कि ये पर्सनल बैंकिंग किस तरीके से यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं, कॉर्पोरेट, ओके, एग्री, एग्री एंड रूरल और तो एमएसएमई, फोरेक्स और अलग तरीके की सर्विस जो बैंक प्रोवाइड करती है वो सारी ये एक ये इंडियन ओवरसीज प्रोवाइड करती हुई नजर आती है। शेयर की बात करें तो एक लाख बाईस हजार पाँच सौ बयासी करोड़ रुपए के आसपास का मार्केट कैप है, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे बुक वैल्यू तेरह की है, शेयर सिक्सटी फोर पे चल रहा है, ठीक है। डिविडेंड यील्ड कंपनी डिविडेंड देती नहीं है, फेस वैल्यू दस का है तो आगे स्प्लिट भी मिल सकता है, ठीक है। इंट्रेंसिक वैल्यू कंपनी की ग्यारह है, ठीक है ना, चौसठ रुपए पे शेयर चल रहा है। डेट टू इक्विटी की बात करें ग्यारह पर इलेवन पॉइंट टू है, बट याद रखिए यहाँ पर ये कैलकुलेट नहीं किया जाएगा। क्यों नहीं किया जाएगा? क्योंकि यहाँ पर ये बैंक है, ठीक है ना, काम ही इनका डेट से रिलेटेड है, तो यहाँ पे इसे कैलकुलेट नहीं करेंगे। बट बात करें अब इंडस्ट्री पीई की, तो इंडस्ट्री पी नाइन का है और इसका पीई फोर्टी नाइन का है, ठीक है। तो इससे तो थोड़ा सा ध्यान में रखिए कि जहां पर दूसरे जो इसके पीयर्स है, ठीक है ना, दूसरे जो पीयर्स है, ठीक है, एसबीआई की बात करें नाइन पे मिल रहा है, पीएनबी अठारह पे मिल रहा है, बैंक ऑफ बड़ौदा सात पे मिल रहा है, यूनियन बैंक नाइन पे मिल रहा है, केनरा बैंक सेवन, इंडियन बैंक नाइन, और यहाँ पर हम बात करें तो इतने पे मिल रहा है और ये अलग ही दिशा में दिशा में बहता हुआ नजर आ रहा है, फोर्टी नाइन का पी, तो थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, ठीक है ना, तो सोचना पड़ेगा, सोचना ही चाहिए। इसके अलावा हम बात करें कंपनी, कंपनी की प्लेजिंग की बात करें, किसी तरीके की प्लेजिंग नहीं है, बस थोड़ा सा महंगा यहाँ पर नजर आता है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो कभी ये शेयर दो हज़ार सात के आठ के आसपास दो सौ रुपये पे चलता था, आज साठ रुपये पे चलता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के बैलेंस शीट से रिलेटेड और फंडामेंटल से रिलेटेड और कंपनी के इससे रिलेटेड, तो आपको समझ में आएगा कंपनी का जो नंबर है, ठीक है ना, सेल्स लगातार रेवेन्यू बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि अच्छी बात यहाँ पर दिखाई देती है। साथ में इंटरेस्ट जो, क्योंकि मेन इनकम क्या है, इंटरेस्ट की इनकम होती है बैंक की, तो ये यहाँ पर आप देखोगे लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, सैंतीस सौ करोड़ के आसपास की है, जो कि क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस पे अच्छी है, जो कि अच्छी मानी जाती है। और बात करें बट फाइनेंशियल मार्जिन है ना, जो कि काफ़ी मोस्टली बैंकों के नेगेटिव ही दिखाई देंगे, बट बहुत सारे बैंक ऐसे भी हैं जो यहाँ पर पॉजिटिव मार्जिन रखते हैं, तो उस चीज़ की तरफ भी आप ध्यान दे सकते हैं। एनपीए की बात करें, कंपनी के पास यहाँ पर एनपीए है, बैंक के पास 3.9% के, नेट एनपीए 0.62% यहाँ पर जो लगातार कम होते हुए नजर आया है, ये एक पॉजिटिव चीज़ है। और कहीं ना कहीं इसी पर्टिकुलर चीज़ की वजह से आप देख रहे हो कि ये शेयर लगातार एक हायर हाइज बनाता हुआ नजर आ रहा है। बात करें कंपनी के ईयरली परफॉर्मेंस की, तो आपको समझ में आएगा कंपनी का ईयरली परफॉर्मेंस तो ऐसा कुछ खास यहाँ पर दिखाई नहीं देता। अगर हम बात करें पिछले 10, 11, 12 साल की, तो आपको समझ में आएगा सेम रेवेन्यू सेम ही यहाँ पर दिखाई देता है। इसके अलावा नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट बीच में तो नेगेटिव ही आया था, है ना, जो क्योंकि कंपनी यहाँ पर आप देख सकते हैं घाटा करती हुई नजर आ रही थी, बट अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि अब यहाँ पर लगातार पिछले दो तीन चा, चार क्वार्टर से पॉजिटिविटी यहाँ पर दिखाई देती है।
<coughs> ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर और जब पॉजिटिविटी दिखाई देती है तो उसके बाद या ऑब्वियसली बात है शेयर को भागना ही है। बट बात करें रिजर्व्स की तो कंपनी के रिजर्व्स लगातार कम होते हुए नजर आ रहे हैं, अच्छी बात नहीं है। बोरोइंग बढ़ती हुई नजर आ रही है, कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी की तरफ इसे लेना चाहिए, ठीक है। इन्वेस्टमेंट की बात करें 94,000 करोड़ रुपीस के आसपास का इन्वेस्टमेंट है, कैश भी है 20,000 करोड़ के आसपास का, नेगेटिव कैश फ्लोज है। और हम बात करें और चीज़ों की तो प्रमोटर्स जो कि इसके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, लगभग 96.38% के शेयर इन्हीं के पास है। एफ आईज यहाँ पर है नहीं। डी आईज की बात करें तो ना के बराबर है और बल्कि हिस्सेदारी बिल्कुल नहीं बढ़ाई है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास यहाँ पर 2.28% की हिस्सेदारी और छोटी सी हिस्सेदारी है, ठीक है ना। इसलिए जब छोटी सी हिस्सेदारी होती है ना तो कहीं ना कहीं आ, क्या होता है, शेयर भागने भगाने में आसानी होती है, ठीक है। तो ये सब चीज़ यहाँ पर मुझे दिखाई देती है। अब बात करेंगे चार्ट से रिलेटेड कि चार्ट यहाँ पर क्या कह रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे 8% के आसपास की आज तेजी हुई है, तो ऐसा क्यों कि यहाँ पर इतने अट्रैक्टिव फाइनेंशियल्स नहीं है बट कहीं ना कहीं ठीक है, तो क्यों, तो उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे क्या हो सकता है क्या नहीं। बट इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल को नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखने पे ध्यान दीजिए। जब सीखेंगे आज नहीं तो कल पैसा डेफिनेटली बना लेंगे। बाकी इन नंबरों पे नोट करके कोर्स कर सकते हो, साथ में काम करना है तो साथ में काम कर सकते हो। बात करके देखिए आपको चीज़ें खुद समझ में आएगी। IOB की अगर बात करें Indian Overseas Bank की, तो यहाँ पर देखिए एक हाई बनाया, मार्केट में गिरावट हुई, ये भी साथ साथ गिरता हुआ नजर आया, ठीक है, और एक बेस बना के अब चीज़ें निकलती हुई नजर आ रही है, ठीक है। आज की यहाँ पर तेजी हुई है, मुझे लगता है कि ये शेयर कल परसों तक यहाँ पर पहुंच जाएगा, ठीक है, एक लेवल है। और अगर ये पर्टिकुलर लेवल को ये निकाल देता है तो फिर सीधे लगभग लगभग कौन सा लेवल है, सेवेंटी रुपीज के आसपास का, इस लेवल को निकाल देता है तो 82 83 की तरफ ये बढ़ता हुआ नजर आएगा। और 82 83 को अगर ये निकालता है तो यहाँ पर दोबारा एक तेजी होती हुई नजर आएगी, क्योंकि इस तरीके की तेजी आप देख, देख सकते हो कि 44 से 84 है ना, लगभग 70 80 90% की लगातार तेजी आप फिर देख सकते हो। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की अगर बात करें तो मैंने आपको बताया ही है कि मैक्सिमम चार्ट पैटर्न, तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ये शेयर जैसे ही निकलेगा 80, फिर 92 की तरफ निकलेगा, फिर 92 के बाद अगर हम बात करें 141 और 186 और फिर 225 तक ये शेयर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। बट स्टिल बहुत एग्रेसिव वे से नहीं जाना, ठीक है, चीज़ों को बहुत तरीके से समझनी है, ठीक है ना। कंपनी के बैंक के यहाँ पर परफॉर्मेंस को देखना है, आंख बंद करके यहाँ पर पैसे नहीं लगाने हैं। कहीं ना कहीं ये शेयर थोड़ा सा महंगा नजर आता है, ये सब चीज़ को यहाँ पर देखते हुए चीज़ों को एनालाइज करना है और उसके हिसाब से यहाँ पर क्या करना है, आपको काम करना है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, ताकि इस तरीके के वीडियोस आपको यहाँ पर मिलते रहे। साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम कर सकते हो, है ना। और कोर्स करना है तो कोर्स कर सकते हो, सीखेंगे तो उसका फायदा आज नहीं तो कल आपको होता हुआ नजर आएगा। So thank you so much, God bless.